नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका अगले पांच दिनों के अंतरगत अगले नेक्स फाइव डेज में आप भूगोल का पहला चेप्टर भारत का बहुलिक परचे के अंतरगत अक्षान्सव देशांतर विस्तार मतलब एक फिकर उसकी याद होनी चाहिए और वो जो उत्तर तम बिंदू दक्षर तम बिंदू पूरुतम और पस्चिम तम बिंदू उनकी भी फिगर आपको याद होनी चाहिए फिर नमबर दो पर देखिए विस्तु के देश छेतरपल के इसाब से जनसंख्या के इसाब से और भारत का इस्थान अब बड़े जिले भारत के तथा बड़े जिले क्रमानुसार तथा छोटे जिले जिले क्रमानुसार तथा बड़े राज्य क्रमानुसार छेतरपल में जनसंख्या में इसके अलावा छोटे राज्य क्रमानुसार ठीक छेतरपल प्लस जनसंख्या दोनों में पड़ोसी देशों से सीमा वाले राज्जी, इसके साथ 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 स्थली सीमा, इस्थली सीमा का बिस्तार किसके साथ बढ़ा है और किस देश से हमारी कितनी सीमा मिलती है, वो आपको accurate figure याद होनी के लिए यह मैं करा दूँगा अपनी अगले पांस दिन की वीडियो में ऐसे ही constitution का बटवारा कर लिया है, ऐसे ही science का, ऐसे ही economics का पहले मैं आगली पांस दिन का जो syllabus आपको बता रहा हूँ, हर विसे में लगबख 10-10 trick आपको मिल जाएंगी, 10-10 जो topic हैं वो आपके clear हो जाएंगे, every subject के, ठीक है अगले देखते हैं पड़ोसी जस्वा सीमा वाले राज्य हो गए, जिले हो गए, अचा अगर आप किसी विसेस राज्य के हैं तो वहां के जिले आपको याद रखने होते हैं समुद्री सीमा वाले राज्य तता अविच्छन मंडल तता एकोनुमिक छेत रोता है 200 नौटिकल मिल तक वो बाला हिस्सा इसके अलावा 8 डिग्री चैनल, 9 डिग्री चैनल, 10 डिग्री चैनल किस-किस के बीच हैं पाक की खाड़ी, पाक स्ट्रेट, मननार की खाड़ी ये किस-किस के बीच हैं ये याद को रखना है मैक मौहन, रेड कलिफ, जीरो रेखा, डूरंड रेखा, 24 वी समान अंतर ये भारत के संदर्म में हम बात कर रहे हैं इसके लावा राज्य और राजधानी याद होनी चाहिए और केंसासित प्रदेश और उनकी राजधानी याद होनी चाहिए पांड़चेरी और गोवा की जो बिसेस लोकिसन है वो आपको थोड़ा समझ में आना चाहिए गोवा कब राज्य बना कब संगसासित प्रदेश बना यह आपको राज्य याद होना चाहिए मैं बता तुमाँ आपको याद हो जाएगा यह की बार में यह सब 10 ट्रिक में पूरे आप मेंट रखतम है लेकिन हाँ कुछ जादा ट्रिक बनेंगी क्योंकि पडोसी जेस कही है उनकी बनेंगी और राज्य जो हम याद कर रहे हैं जनसंक्या के साब से और चेत्रपल के साब से उसकी दो-तिन बनेंगी करकरेखा की एकी ट्रिक है याद हो जाएगी और एक समय रेखा आओ चमाँ अप्तर्दो वह वाली आपको पूरे राज्य याद रखने है इसके लाबा सिलंका का भी समय भारत के समय सही में एच खाता है अब पुर्तगाल पे जो अधिकार रहा वो पुर्तगाल का अधिकार जिन छेत्रों पर रहा वो और फ्रांस का अधिकाज जिन चत्रों पर रहा वो भारत और चीन के जो प्रमुख विवाद हैं वो और भारत और पाकिस्तान के विवाद हैं वो और कच्च के रनकी लोकेशन और वहीं 24 में समान अंतर रेखा और वाइट वाइट लगता है वो नमक की स्तिती से ये सब अगले पांस दिन का स्लेवस है भूगोल का अभी दो मिनट बाद एक और वीडियो दे रहा हूँ वो दे रहा हूँ कॉंस्ट्यूशन की क्योंकि कॉंस्ट्यूशन का बहुत सारा पार्ट कंप्लीट है उसे मैं बस हैडिंग डाल के बता दूँगा ये मैंने बता दिया उसका ये रह गया है इससे अगला बाला दे रहा हूँ हिस्ट्री में और इससे अगली ही मैं स्लेवस दे रहा हूँ अगले पांस दिन का ही जियोग्राफिक जियोग्राफिक का बता दिया है और एकोनोमिक्स का Have a nice day, bye